हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आर्केड डेवलपर्स का आईपीओ, वेस्टर्न कैरियर्स का आईपीओ और नॉर्दर्न आर्क का आईपीओ, इन तीनों आईपीओ में अप्लाई करने के लिए आज की तारीख में आखिरी दिन था। तो इन तीनों आईपीओ को टोटल कितने गुना सब्सक्रिप्शन मिला है, लेटेस्ट ग्रे मार्केट का प्रीमियम क्या चल रहा है और इस आईपीओ के अंदर हमारे अलॉटमेंट के चांसेस कितने हैं, 100 में से कितने लोगों को ये आईपीओ मिल सकता है। उसके अलावा इन तीनों आईपीओ का अलॉटमेंट स्टेटस कब और कहां चेक करना है, तीनों आईपीओ के बारे में जानकारी लेंगे इस वीडियो के अंदर। उसके अलावा बाकी सारे आईपीओ का भी अपडेट लेंगे। उससे पहले दोस्तों, आज काफी लोगों का ये सवाल है कि आज सेंसेक्स और निफ्टी तो हमें हरे निशान के साथ क्लोज हुए होते हुए देखने को मिले, मतलब सेंसेक्स और निफ्टी के अंदर तो हल्की हल्की तेजी देखने को मिली, बट हमारे Portfolio काफी ज्यादा डाउन चले गए, मतलब हमारे Portfolio लाल निशान के साथ क्लोज हुए हैं। इसके पीछे का रीजन क्या है कि सारे स्टॉक्स के अंदर आज ऐसी अचानक से भारी गिरावट देखने को मिली, इसके पीछे का रीजन क्या है और ये शेयर्स जो हैं कब तक गिरेंगे और कितनी गिरावट आएगी और ये गिरावट वापस कब रुकेगी और वापस तेजी हमें कब देखने को मिलेगी, वो भी हम जान लेते हैं। तो देखिए, इसका जो सीधा संबंध है यूएसए से, यूएसए मतलब अमेरिका से इसका सीधा संबंध है। और फेड रेट जो है कट हुई है, मतलब फेड रेट क्या होती है, ब्याज दरें जो है कम हुई है यूएसए के अंदर। तो देखिए, अब जब फेड रेट कम होती है तब क्या होता है कि मार्केट पर पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ता है। पॉजिटिव इंपैक्ट कैसे पड़ता है? देखिए, जब ब्याज दरें कम होती है तब क्या है कि लोग पैसा उठा के, मतलब यूएसए वगैरह से जो इन्वेस्टर्स हैं या बड़ी कंपनी जो भी पैसा उठाती है, पैसा उठाती है, मार्केट के अंदर फ्लो बढ़ता है। यूएसए के अंदर भी अच्छी अच्छा इंपैक्ट डलता है। और ये बड़े जो इन्वेस्टर्स क्या करते हैं, बैंक वगैरह से पैसे उठाते हैं, अगर ब्याज दरें कम होती है तो कम ब्याज पर पैसा उठाते हैं। और जो ये डेवलपिंग कंट्रीज जैसे इंडिया है, तो वहाँ क्या करते हैं कि Stock Market वगैरह में लगाते हैं और उनको 10 से 12% 15% का रिटर्न जनरेट करते हैं। तो शेयर मार्केट के अंदर पैसा लगता है तो तेजी आती है, तो फेड रेट कम होने से तेजी आती है मार्केट के अंदर, पर मार्केट तो गिर गया, उसके पीछे का रीजन क्या? हर बार जब नॉर्मली क्या होता है कि भाई फेड रेट जो कट होती है तो 25 बीपीएस पर होती है, मतलब 25 पॉइंट के आसपास होती है, पर इस बार 50 पॉइंट्स के आसपास हुई, मतलब एकदम सडन शॉक मिल गया मार्केट को। और ये शॉकिंग इसीलिए था क्योंकि फेडरल बैंक दिखा रहा है कि यूएसए के अंदर सब कुछ नॉर्मल है, वो तो ये दिखा रहे हैं, बट डेटाज दिखा रहे हैं कि यूएसए के अंदर हालत बहुत ज्यादा खराब है। और सब लोग ये भी कह रहे हैं कि भाई अगर यूएसए में सब कुछ नॉर्मल होता तो आप 25 बीपीएस तक रेट कट करते, 50 बीपीएस तक रेट क्यों कट किए? तो मतलब कुछ नॉर्मल नहीं है। और वाकई में यूएसए की मार्केट अभी काफ़ी ज़्यादा वीक भी चल रही है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट भी काफ़ी ज़्यादा है। और दूसरी चीज़, अब इलेक्शन भी होने वाले हैं, इलेक्शन होंगे, कमला हैरिस जीतेंगी या ट्रंप जीतेंगे, इनके बीच में भी कंफ्यूजन चल रहा है। तो ये जो अनसर्टेनिटी वाला माहौल यूएसए के अंदर बना हुआ है, इस कारण क्या है कि अदर जो मार्केट है, इंडिया का मार्केट, वहां पर भी हमें इफेक्ट देखने को मिला है और एफआईआईज की तरफ से भी काफी पैसा निकला है। तो ये है गिरने का कारण। अब ये देखिए, अनसर्टेनिटी चुनाव तक तो थोड़ी बहुत बनी रहेगी, यूएसए के अंदर जो भी चुनाव चल रहे हैं, बाकी इंडिया के अंदर अभी ऐसा कुछ नहीं है कि माहौल, कोई पर्टिकुलर रीजन नहीं है गिरने का। यूएसए के कारण थोड़ा बहुत इफेक्ट है और अनसर्टेनिटी जो बनी रहेगी चुनाव तक थोड़ी बहुत बनी रहेगी। हाँ, थोड़ा बहुत हमें हल्की फुल्की गिरावट तेजी गिरावट तेजी ऐसी देखने को मिल सकती है। बाकी लॉन्ग टर्म में ऐसा कुछ नुकसान होते हुए नजर नहीं आ रहा है। और बाकी जनरली क्या होता है कि जब फेड बैंक की रेट के अंदर चेंजेस आते हैं या गिरती है बढ़ती है तो अगले दिन क्या है कि तेजी आती है। भले ही पहले दिन मार्केट गिर जाए पर अगले दिन हमें तेजी देखने को मिलती है। और आज अभी अगर यूएसए के मार्केट देखें तो यूएसए के मार्केट्स के अंदर भी थोड़ी तेजी देखने को मिल रही है। तो कल उम्मीद है कि इंडिया के मार्केट के अंदर भी वापस रिकवरी देखने को मिल सकती है। बाकी देखिए यूएसए के अंदर दबाव है, इंडिया के अंदर ऐसा कोई भी दबाव, कोई पर्टिकुलर रीजन नहीं है। तो ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। और देखिए जब भी मार्केट गिरता है तो ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है, अच्छे शेयर्स लीजिए और अच्छे शेयर्स अगर आपके पास है तो घबराने की जरूरत नहीं, मार्केट वापस रिकवर करेगा तो शेयर्स वापस चढ़ जाएंगे। बात समझ में आई कि मार्केट क्यों गिरा, Portfolio क्यों गिरा है, तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें। अब दोस्तों जानते हैं हमारे आईपीओ के बारे में। आर्केड डेवलपर्स का आईपीओ तो करीबन 113 गुना के आसपास सब्सक्राइब हुआ है, बत्तीस हजार करोड़ रुपए के आसपास लगे हैं इस आईपीओ पर टोटल। क्यूआईबीज की तरफ से एक सौ बहत्तर गुना के आसपास सब्सक्राइब हुआ है, चौदह हजार करोड़ रुपए क्यूआईबीज के द्वारा लगाए गए हैं। एनआईआई पोर्शन भी एक सौ बहत्तर गुना के आसपास और एनआईआई के द्वारा दस हजार पाँच सौ करोड़ रुपए लगाए हैं। तो क्यूआईबीज की तरफ से पैसा ज्यादा लगा है, तो ये काफी अच्छी बात रही। बट तभी मार्केट डाउन था तो मुझे लगता है क्यूआईबीज की तरफ से थोड़ा सब्सक्रिप्शन कम आया होगा और थोड़ा ज्यादा आ जाता। बाकी रिटेल पोर्शन तिरपन गुना के आसपास सब्सक्राइब हुआ है। अब इस आईपीओ के अंदर हमारे अलॉटमेंट के चांसेस कितने हैं? बिग एचएनआई कैटेगरी के अंदर करीब करीब पांच परसेंट के आसपास, स्मॉल एचएनआई कैटेगरी के अंदर पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास, मतलब दो सौ में से एक को, और रिटेल कैटेगरी के अंदर दो परसेंट के आसपास चांसेस हैं। आपने कितने कितने लॉट कौन कौन सी कैटेगरी में अप्लाई किए हैं मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। मैंने एक लॉट स्मॉल एचएनआई कैटेगरी के अंदर और सात लॉट रिटेल कैटेगरी के अंदर अप्लाई किए हैं घर के अलग अलग फैमिली मेंबर से। आपने कितने किए हैं मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। और Arkade IPO का जो अलॉटमेंट स्टेटस है बिग शेयर की वेबसाइट पर कल की तारीख में बीस सितंबर को देखने को मिलेगा, बिग शेयर डॉट कॉम। और मार्केट डाउन होने के कारण इसकी भी जीएमपी हमें डाउन होते हुए देखने को मिली है। लगभग जो इसकी जीएमपी सिक्सटी फाइव सेवेंटी परसेंट के आसपास चल रही थी, आज की तारीख में थर्टी एट परसेंट के आसपास इसकी जीएमपी आ गई है। तो लगभग पचास रुपए पर शेयर एक सौ दस शेयर्स का लॉट है, पचपन सौ रुपए जैसा हमें अंदाजन फायदा देखने को मिल रहा है आज की तारीख में थर्टी एट परसेंट के आसपास, जो कि हो सकता है मार्केट अगर और डाउन हुआ तो थोड़ा बहुत गिरावट हमें देखने को मिल सकती है। बाकी उम्मीद है कि कल की तारीख में मार्केट के अंदर रिकवरी आनी चाहिए। फिर दोस्तों नॉर्दर्न आर्क का आईपीओ टोटल एक सौ सत्रह गुना के आसपास सब्सक्राइब हुआ है, बासठ हजार पांच सौ करोड़ रुपए के आसपास लगे हैं इस आईपीओ पर। सबसे ज्यादा इसी आईपीओ पर पैसा लगा है। क्यूआईबीज की तरफ से दो सौ बयालीस गुना के आसपास सब्सक्रिप्शन मिला है, सैंतीस हजार करोड़ रुपए क्यूआईबीज के द्वारा लगाए गए हैं। एनआईआई पोर्शन एक सौ सैंतालीस गुना के आसपास सोलह हजार आठ सौ करोड़ रुपए एनआईआई के द्वारा लगाए गए हैं। और ये बढ़िया बात रही, क्यूआईबीज की तरफ से अच्छा सब्सक्रिप्शन है। रिटेल पोर्शन बत्तीस गुना के आसपास सब्सक्राइब हुआ है। मैंने इसके अंदर स्मॉल एचएनआई और रिटेल दोनों कैटेगरी के अंदर अप्लाई किया। आपने कितने कितने लॉट कौन कौन सी कैटेगरी में की है मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। और नॉर्दर्न आर्क आईपीओ के अंदर हमारे अलॉटमेंट की जो चांसेस है सौ में से बिग एचएनआई कैटेगरी के अंदर साढ़े तीन percent chances, small HNI के अंदर एक परसेंट चांसेस और रिटेल कैटेगरी के अंदर भी साढ़े तीन परसेंट जैसे चांसेस है। आपने कौन कौन सी कैटेगरी में किया है मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा।
और नॉर्दर्न आर्क के आईपीओ का जो अलॉटमेंट स्टेटस है हमें के फिनटेक की वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगा कल की तारीख में 20 सितंबर को। जीएमपी जो लगभग 76-80 परसेंट के आसपास चल रही थी, आज की तारीख में 50 परसेंट के आसपास आ गई है। लगभग एक सौ तीस रुपए पर शेयर, सत्तावन शेयर्स का लॉट है, सात हजार चार सौ दस रुपए जैसा हमें अंदाजन फायदा देखने को मिल रहा है, जो कि लगभग होता है फिफ्टी परसेंट के आसपास। फिर वेस्टर्न कैरियर्स का आईपीओ इकतीस पॉइंट उनसत्तर गुना के आसपास सब्सक्राइब हुआ है, दस हजार करोड़ रुपए के आसपास लगे हैं इस आईपीओ पर, लगभग दस हजार नौ सौ करोड़ रुपए के आसपास। क्यूआईबी पोर्शन अट्ठाईस पॉइंट इक्यासी गुना के आसपास सब्सक्राइब हुआ है, लगभग अट्ठाईस सौ करोड़ रुपए क्यूआईबीज के द्वारा लगाए गए हैं। एनआईआई पोर्शन छियालीस गुना के आसपास लगभग चौंतीस सौ करोड़ रुपए एनआईआई के द्वारा लगाए गए। एनआईआई पोर्शन ज्यादा सब्सक्राइब हुआ है। रिटेल पोर्शन छब्बीस पॉइंट बानवे गुना के आसपास रिटेलर्स द्वारा छियालीस सौ करोड़ रुपए लगाए गए हैं। क्यूआईबीज एनआईआई से भी ज्यादा पैसा लगाया गया है, बट एंकर लिस्टेज की अच्छी आई है। अब मामला उल्टा पुल्टा हो गया, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। और इसके अंदर मैंने कुछ लॉट रिटेल कैटेगरी के अंदर लगाया। आप में से किन किन लोगों ने इस आईपीओ में अप्लाई किया मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो इस आईपीओ के अंदर हमारे अलॉटमेंट के चांसेस बिग एचएनआई कैटेगरी के अंदर लगभग बारह परसेंट के आसपास, स्मॉल एचएनआई कैटेगरी के अंदर लगभग दो परसेंट के आसपास, रिटेल के अंदर लगभग चार परसेंट के आसपास चांसेस हैं। तो इस आईपीओ के अंदर अलॉटमेंट के चांसेस थोड़े से ज़्यादा है। आपने कौन कौन सी कैटेगरी में अप्लाई किया है कमेंट करके बता दीजिएगा। फिर दोस्तों मनवा फाइनेंस का आईपीओ अभी तक कोई भी डिमांड वगैरह नहीं है इस आईपीओ की ग्रे मार्केट के अंदर। इसका प्राइस बैंड आ गया है दो सौ नौ रुपये से लेकर दो सौ बीस रुपये के बीच में, पैंसठ शेयर्स का लॉट है। इश्यू साइज है लगभग तीन सौ इकतालीस करोड़ रुपए का। जीएमपी अभी तक ओपन नहीं हुई है। तो ये थे सारे आज के अपडेट्स। उम्मीद करता हूँ हमारा वीडियो, हमारी जानकारी आपको काफ़ी पसंद आएगी और हेल्पफुल रही होगी। हेल्पफुल रही है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Telegram, Instagram, फ्री में डीमेट अकाउंट सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर।